क्या आप भी अपने चेहरे को साफ, गोरा और चमकदार बनाने के लिए ये सब करते हैं? अगर आप अपने चेहरे के लिए ये सब कर रहे हैं तो अब आपको ये करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको एक ऐसी चीज़ के इस्तेमाल के बारे में आज बताने जा रही हूँ जो आपके किचन में ही मौजूद है, जिसके इस्तेमाल से आपका चेहरा निखर जाएगा। नमस्कार, आदाब, मैं हूं आपकी शुभचिंतक शैलजा त्यागी और ये वीडियो अंत तक जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब जरूर कर लें। सुनकर दर्शकों आपको ताज्जुब जरूर होगा कि बिना फेस वॉश, बिना किसी महंगी क्रीम के कैसे किसी का चेहरा साफ हो सकता है। लेकिन मैं जो आज आपको उपाय बताऊंगी उसे करने के बाद आप खुद कुछ दिनों में अपने चेहरे पर एक अलग बदलाव देखेंगे। अगर आप पिंपल्स, डार्क स्पॉट, सांवला रंग, काले धब्बे और झुर्रियों जैसी तमाम स्किन प्रॉब्लम्स से जूझ रहे हैं तो अपने किचन से ये चीज निकालकर अभी इस्तेमाल करके देख सकते हैं। और जिस चीज की मैं बात कर रही हूं वो है हल्दी। दोस्तों, हल्दी का इस्तेमाल कैसे आपके चेहरे पर निखार ला सकता है, कैसे आपके सांवलेपन को दूर कर सकता है और कैसे आपको वो सुंदर बना सकता है, आइए सुनते हैं और देखते हैं हल्दी का वो बेहद कीमती नुस्खा दुनिया के सबसे काबिल, कामयाब और व्यस्त हकीमों में से एक Hakim Suleman khan साहब से वो नुस्खा जो आपके घर में मौजूद है और उसके इस्तेमाल से चंद दिनों में आपकी स्किन प्रॉब्लम्स से आपको निजात जरूर दिलाएगा।
हल्दी के बारे में बहुत ज़्यादा रिसर्च हुई और हमारे तो भारत में हल्दी को बहुत तरह से इस्तेमाल किया जाता है। इसको एंटीबायोटिक और एंटीसेप्टिक दोनों माना गया है। ये दवाओं में भी इस्तेमाल होती है और ये उपटन में भी इस्तेमाल होती है। कोई शादी ऐसी नहीं होती भारत में जिसमें उपटन का इस्तेमाल ना हुआ हो। उपटन बनाने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन एक तरीका जो राजाओं महाराजाओं का रहा है, वो उपटन बनाते हैं तो 100 ग्राम इस रेशो से बनाते हैं, 100 ग्राम हल्दी, और 100 ग्राम सरसों। सरसों उसे कहते हैं राई, जिसका तेल हम इस्तेमाल करते हैं। 100 ग्राम हल्दी, 100 ग्राम सरसों और 100 ग्राम Gond morninga सफ़ेद और 100 ग्राम इसबगोल की भूसी। इसको खूब बारीक पाउडर बना लेते हैं। जिनके हालात अच्छे हैं वो लोग इसमें चंदन भी मिला सकते हैं। चंदन चंदन का बुरादा, चंदन का बुरादा भी 100 ग्राम के रेशो से अगर इसे बना लिया जाए तो ये एक बहुत अहम या सबसे बेहतर उपटन माना जाता है। और फिर आपको पता है कि शादियों में इस्तेमाल होता है चेहरे की सफाई के लिए, जिस्म की सफाई के लिए, बाकायदा सफाई करता है ये हमारे चेहरे की। और इसको खाया और लगाया जा सकता है। ये बेपनाह ताकतवर एक पेस्ट है जो लोग जिस्म पर लगाते भी हैं और एक से दो ग्राम खा भी सकते हैं। खाने का तरीका यह है कि अगर इसको खाया जाएगा तो इसमें अपनी ज़रूरत का मीठा मिला सकते हैं ताकि ये पेस्ट मीठा हो जाए, या फिर इसे इसी तरह इतना सुखाया जाए कि ये पाउडर फॉर्म में दोबारा से आ जाए। तो इसका एक या दो ग्राम खाया भी जा सकता है अपने जिस्म की यानी ताकत के लिए। बहुत ताकतवर नुस्खा है और हमारे चेहरे की सफाई के लिए इंटरनल और एक्सटर्नल इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। उपटन का तरीका तो सबको मालूम ही है कि चेहरे पर लगा के उसको रब करना पड़ता है, हाथों पर लगाना पड़ता है, लेकिन खाने का तरीका यह है कि इसमें जब खाने के लिए बनाएं तो इसमें राई कम डालें ताकि ये आसानी से सूख जाए। लोग इसको पाउडर बनाकर भी रख लेते हैं और एक से दो ग्राम दूध के साथ लेना बेहिसाब सेहत का ख़जाना है।
तो दोस्तों, आजमाएं इस नुस्खे को और अपनी स्किन को हेल्दी बनाएं। आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर बताएं। अपने सुझाव, अपने विचार हमारे साथ शेयर ज़रूर करें। एक बार फिर से आप सभी के सामने हाजिर होंगी हकीम साहब के एक और असरदार नुस्खे के साथ। तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल, मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल Hakim Suleman khan को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।